इस वीडियो में दोस्तों b.Ed 1st year के थर्ड पेपर का फर्स्ट यूनिट डिस्कस करेंगे। थर्ड पेपर का नाम है learning and teaching, यानी कि अधिगम और शिक्षण की हम बात करने वाले हैं और फर्स्ट यूनिट के कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के ऊपर चर्चा करेंगे जो कि परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो हमेशा की तरह वीडियो पूरा जरूर से देखिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। दोस्तों पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, शिक्षण और प्रशिक्षण में अंतर क्या है। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं सारणी के अंतर्गत हम बात करेंगे तो अंतर का जो आधार है वो क्या रहेगा उसकी बात करेंगे और शिक्षण के बारे में बात करेंगे और प्रशिक्षण के बारे में बात करेंगे। देखिए पहला बिंदु आता है अर्थ के आधार पर हम डिस्कस करते हैं। शिक्षण क्या होता है, शिक्षक और छात्र के मध्य होने वाली अंतःक्रिया क्या होती है, शिक्षण कहलाती है। इसके बाद में पुनः पुनः आवर्ती द्वारा उस क्रिया विशेष में दक्षता प्राप्त करना प्रशिक्षण कहलाता है। अभ्यास की यहाँ पर बात हो रही है। इसके बाद में दूसरा बिंदु आता है उद्देश्य क्या है। तो देखिए शिक्षण का उद्देश्य एक निश्चित विषय वस्तु का ज्ञान, अवबोध का कौशल प्रदान करना है और दूसरी ओर प्रशिक्षण का उद्देश्य किसी प्रक्रिया में मांसपेशीय कौशल प्रदान करना है, अर्थात शारीरिक दक्षता प्राप्त करवाना है। इसके बाद में तीसरा बिंदु देखिए विकास के तौर पर। तो विकास के आधार पर देखिए यहाँ पर शिक्षण के माध्यम से छात्र के सभी पक्षों ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक का विकास किया जाता है, जबकि प्रशिक्षण के माध्यम से छात्र के क्रियात्मक पक्ष के विकास पर ही अधिक बल दिया जाता है। इसके बाद में चौथा बिंदु देखिए अंतःक्रिया के आधार पर। तो देखिए शिक्षण में अध्यापक एवं छात्र के मध्य अंतःक्रिया होना आवश्यक है और प्रशिक्षण में अध्यापक छात्र के मध्य अंतःक्रिया होना आवश्यक नहीं है। इसके बाद में पांचवा बिंदु है शिक्षक की आवश्यकता। तो शिक्षण में अध्यापक एवं छात्र के मध्य अंतःक्रिया होती है, अतः इसमें शिक्षक का छात्रों के समक्ष रहना आवश्यक है और दूसरी ओर प्रशिक्षण में शिक्षक का हर समय छात्रों के समक्ष रहना आवश्यक नहीं है, छात्र जो है अभ्यास के द्वारा खुद ही स्वयं ही सीख जाते हैं। इसके बाद में छठा यहाँ पर पॉइंट आता है क्षेत्र के आधार पर डिस्कशन करते हैं। तो देखिए शिक्षण का क्षेत्र अपेक्षाकृत व्यापक है, इसमें अनुदेशन के साथ साथ प्रशिक्षण और अनुबंधन भी शामिल है, आदि क्रियाओं को भी इसमें शामिल किया गया है। और दूसरी ओर प्रशिक्षण का क्षेत्र शिक्षण की अपेक्षाकृत संकुचित है, यह शिक्षण का एक ही रूप प्रदर्शित करता है। इसके बाद में बात करते हैं सातवां बिंदु है संबंध की ओर। तो संबंध में देखिए शिक्षण का क्षेत्र व्यापक होने के कारण इसका संबंध समझ को प्राप्त करने के साथ साथ आदतों के निर्माण से भी है। प्रशिक्षण का क्षेत्र शिक्षण की अपेक्षा संकुचित है, इसका संबंध शारीरिक अथवा मांसपेशीय कुशलता से ही है, अभ्यास से ही है। इसके बाद में आठवां बिंदु है प्रेरणा। तो शिक्षण को प्रेरणा के माध्यम से श्रेष्ठ बनाया जाता है और दूसरी ओर प्रशिक्षण को प्रेरणा के माध्यम से श्रेष्ठ नहीं बनाया जा सकता, उसको अभ्यास से यहाँ पर श्रेष्ठ बनाया जाता है। तो इस तरह से आपको ये आठ बिंदु जरूर से याद रखने हैं शिक्षण और प्रशिक्षण के अंतर के तौर पर। और यहाँ पर दोस्तों अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है शिक्षण एवं अधिगम किस प्रकार से एक दूसरे से संबंधित है।
तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं शिक्षण की। शिक्षण आप जानते हैं कि किसी और को कुछ सिखाना, किसी टॉपिक को क्लियर करवाना, तो वो आता है शिक्षण के अंतर्गत। और अधिगम यानी कि खुद सीखना यहाँ पर आता है। शिक्षण मतलब किसी दूसरे को सिखाना, अधिगम मतलब खुद को सीखना। तो उनके दो, दोनों के बीच में क्या संबंध है उनके बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए, उपरोक्त दोनों प्रत्ययों की परिभाषाओं एवं अर्थों को देखने पर लगता है कि यह एक दूसरे के पर्याय तो नहीं है, परंतु फिर भी एक दूसरे से संबंधित है। इस संबंध में डॉक्टर ए आर शर्मा के कथन का उल्लेख करना उचित रहेगा। तो यहाँ पर क्या कथन दिया है उन्होंने, आइए बात करते हैं। शिक्षण एक कार्यपरक शब्द है और अधिगम उपलब्धि सूचक शब्द है। और शिक्षण और अधिगम में कार्य कारण संबंध नहीं है। ऐसा नहीं है जब कभी अधिगम होगा तो उसके लिए शिक्षण आवश्यक है या बिना शिक्षण के अधिगम संभव नहीं है। ठीक उसी प्रकार यह आवश्यक नहीं है कि जब भी शिक्षण होगा तो अधिगम होगा ही, तो दोनों का होना जरूरी यहाँ पर नहीं है। अतः हम कह सकते हैं कि अधिगम एक स्वतंत्र प्रत्यय है जिसका तात्पर्य वातावरण में रहने और वातावरण में रहने के कारण व्यक्ति के व्यवहारों में परिवर्तन है, जबकि शिक्षण एक ऐसी पारस्परिक अंतःक्रिया है जो शिक्षक तथा शिक्षार्थी के बीच चलती रहती है, वह शिक्षार्थी को किसी उद्देश्य की ओर उन्मुख करती है। इस प्रकार से डॉक्टर शर्मा के इस कथन से स्पष्ट होता है कि यद्यपि अधिगम औपचारिक रूप से शिक्षण से प्रभावित होता है, तथापि अधिगम सदैव शिक्षण का प्रतिफल नहीं होता है। अधिगम एक स्वतंत्र प्रत्यय है जो शिक्षार्थी में अपने अनुभव द्वारा व्यवहारगत परिवर्तनों का होना सूचित करता है। औपचारिक शिक्षा में यह शिक्षा से प्रभावित अवश्य होता है, किंतु यह आवश्यक नहीं है कि शिक्षण से सदैव वांछित अधिगम होगा ही। तो इसके आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में इसके अतिरिक्त शिक्षण केवल औपचारिक होता है, जबकि अधिगम एक आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है। व्यक्ति जीवन पर्यंत कुछ न कुछ सीखता रहता है तो और प्रक्रिया केवल शिक्षण संस्थानों में संपन्न शिक्षण प्रक्रिया तक ही सीमित नहीं होती है, जीवन पर्यंत वह कुछ ना कुछ सीखता रहता है। अधिगम व शिक्षण का संबंध औपचारिक शिक्षा तक कुछ अंश में ही प्रभावी होता है। इसके बाद में अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आता है, गेने द्वारा वर्णित अधिगम के आठ प्रकार आपको समझाने हैं। तो देखिए, गेने के अनुसार अधिगम के प्रकार, तो गेने के अनुसार सीखने के आठ प्रकार इन्होंने बताए हैं। इन आठ प्रकारों को सरल से जटिल तक क्रमबद्ध किया जा सकता है। अधिगम के दौरान अधिगमकर्ता या फिर विद्यार्थी कोई नया अंतिम व्यवहार उस समय अर्जित नहीं कर सकता है, जबकि वह पूर्वापेक्षित योग्यताएं विकसित नहीं कर लेता। गेने ने अधिगम के निम्नलिखित आठ प्रकार की परिस्थितियों की व्याख्या की है। पहली है संकेत अधिगम। यह अधिगम परिस्थितियों की श्रृंखला में अधिगम का प्रथम प्रकार है। इस प्रक्रिया में केवल संकेत मात्र से अधिगम कराया जाता है। संकेत अधिगम पावलोव द्वारा प्रस्तुत शास्त्रीय अनुबंधन पर आधारित है। यह सबसे निम्न स्तर का सीखना है। स्वाभाविक उद्दीपक से स्वाभाविक अनुक्रिया का होना एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। इसमें सीखने की कोई बात निहित नहीं होती। उदाहरण के लिए मिठाई देखकर मुंह में पानी आना, आंख की ओर झटके से उंगली दिखाने से आंख की पलकों का बंद हो जाना आदि ये स्वाभाविक उद्दीपकों से उत्पन्न स्वाभाविक अनुक्रिया के उदाहरण हैं। संकेत अधिगम छोटे बच्चों को भाषा सिखाने में बहुत सहायक होता है।
बालकों में अच्छी आदतें भी संकेत अधिगम के माध्यम से ही विकसित की जा सकती है। इसके बाद में दूसरा यहाँ पर प्रकार आता है उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम। इसमें देखिए गेने के अनुसार यह द्वितीय प्रकार का सीखना है। इसका संबंध बी एफ स्किनर द्वारा प्रदत्त उद्दीपन अनुक्रिया अनुबंधन सिद्धांत से है, जिसमें अनुक्रिया सतत या संभावित होती है। उस समय सक्रियता की शक्ति बढ़ जाती है जब उसे पुनर्बलन मिलता है। इस प्रकार से गेने का उद्दीपन अनुक्रिया का जो अधिगम है वो स्किनर के सक्रिय अनुबंधन अनुक्रिया तथा थॉर्नडाइक के प्रयत्न तथा भूल का ही दूसरा रूप है। अधिगम के लिए जो परिस्थितियां स्किनर तथा थॉर्नडाइक निर्मित करते हैं, ठीक उसी प्रकार की परिस्थिति गेने के द्वारा वर्णित उद्दीपन अनुक्रिया के अधिगम में भी निर्मित की जाती है। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में तीसरा प्रकार आपको ध्यान रखना है श्रृंखला अधिगम। तो इसमें देखिए प्राणी जब संकेत अधिगम एवं उद्दीपन अनुक्रिया संबंध अधिगम के पूर्ण रूप से परिचित हो जाता है तभी श्रृंखला अधिगम की प्रक्रिया प्रारंभ की जा सकती है। स्किनर ने भी इस प्रकार के अधिगम की व्याख्या की है। इसमें उद्दीपन अनुक्रिया को लगातार एक क्रम से उपस्थित किया जाता है, जिससे श्रृंखला अधिगम की स्थिति उत्पन्न होती है। पहली शाब्दिक श्रृंखला अधिगम तथा दूसरा अशाब्दिक श्रृंखला अधिगम, इस तरह से आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में चौथा प्रकार आता है शाब्दिक साहचर्य अधिगम। इसमें देखिए शाब्दिक साहचर्य अधिगम गेने द्वारा वर्णित अधिगम का चतुर्थ प्रकार है। अधिगम परिस्थिति का यह प्रकार श्रृंखला अधिगम का ही एक प्रकार है। जब यह श्रृंखला शारीरिक क्रियाओं, यांत्रिक क्रियाओं तथा अशाब्दिक रूप में प्रस्तुत होती है तो उसे अशाब्दिक श्रृंखला अधिगम कहते हैं। यही श्रृंखला जब शाब्दिक अवयवों संबंधित हो जाती है तो हम उसे वाचिक श्रृंखला अधिगम परिस्थिति कहते हैं। दो या तीन शब्दों वाले वाचिक श्रृंखला प्राय व्यवहार में आते रहते हैं, परंतु जिन शब्दों की श्रृंखलाएं अधिक जटिल होती है उसे तात्कालिक स्मृति की आवश्यकता पड़ती है। यदि इस प्रक्रिया में भी अधिगम प्रक्रिया तीन प्रकार से संपन्न नहीं होती है तो लंबी श्रृंखलाओं को छोटी-छोटी इकाइयों में विभाजित करके अधिगम को प्रभावी बनाया जा सकता है। इसके बाद में पांचवा प्रकार है विभेद अधिगम। विभेद अधिगम में देखिए इस अधिगम प्रक्रिया के लिए वाचिक या अवाचिक श्रृंखला अधिगम पूर्ण ज्ञान का काम करते हैं। इस प्रकार के अधिगम में उच्च स्तरीय मानसिक प्रक्रिया सम्मिलित होती है। विभेद अधिगम के अंतर्गत किसी विशेष परिस्थिति पर प्राप्त विभिन्न उत्तेजकों की पहचान करके उनमें विभेद कर किसी विशिष्ट उत्तेजना हेतु विशिष्ट अनुक्रिया की जाती है। इसमें शिक्षक छात्रों को ऐसी क्षमता उत्पन्न करने का प्रयास करता है जिससे वह दो श्रृंखलाओं का भेद न कर सके। इस प्रक्रिया में मौलिक अधिगम अनुक्रिया का संबंध के पश्चात शिक्षक उन्हें एक क्रम में संगठित करता है। ये श्रृंखला के क्रम अगले श्रृंखला अधिगम के लिए आधार बनते हैं। इस प्रकार श्रृंखलाओं का लंबा क्रम बनता जाता है। इस अधिगम परिस्थिति में हम विभिन्न श्रृंखलाओं में विभेदीकरण की क्षमता उत्पन्न करना चाहते हैं ताकि अधिगमकर्ता सही अनुक्रिया का चयन कर सके। इस तरह से आपको ये पांचवा बिंदु ध्यान रखना है। इसके बाद में छठा प्रकार है संप्रत्याधिगम। संप्रत्याधिगम में देखिए संप्रत्याधिगम गेने द्वारा वर्णित अधिगम का छठा प्रकार है। इस अधिगम परिस्थिति के लिए भेदीय अधिगम का ज्ञान पूर्ण आवश्यक है। कैंडलर ने सर्वप्रथम संप्रत्याधिगम का उल्लेख किया था। इसके पश्चात गेने ने इसको आगे बढ़ाया। जब छात्र किसी वस्तु, घटना या व्यक्ति के वर्ग या समूह को एक नामकरण के रूप में अधिगम करता है तो यह प्रत्यय अधिगम कहलाता है। इसके बाद में बात करते हैं सातवां प्रकार है सिद्धांत अधिगम। संप्रत्यय अधिगम सिद्धांत अधिगम हेतु पूर्ण ज्ञान का कार्य करता है। यदि छात्रों को संप्रत्यों का पूर्ण ज्ञान है तब शिक्षक छात्र के सम्मुख दो या दो से अधिक संप्रत्यों के सहयोग से निर्मित सिद्धांत अधिगम की परिस्थिति उत्पन्न करता है। इससे छात्र के व्यवहार को इस प्रकार नियंत्रित किया जाता है कि वह सिद्धांत को वाचिक रूप से कह सके और उसे व्यवहार में उतार सके। उदाहरणार्थ गोलाकार पदार्थ लुढ़कते हैं, यह सिद्धांत दो संप्रत्यों की परस्पर संबंधित श्रृंखला प्रस्तुत करता है। पहला संप्रत्यय है कि गोलाकार वस्तु है और दूसरा संप्रत्यय है कि वह लुढ़क रही है। अतः इस सिद्धांत का अधिगम तभी संभव होगा जबकि छात्र इन दोनों संप्रत्यों में पूर्व से परिचित हों तथा इनका सम्यक ज्ञान रखना आवश्यक होगा। यदि बालक इन संप्रत्यों का ज्ञान नहीं रखता है तो शिक्षक को सिद्धांत अधिगम के पूर्व इन संप्रत्यों का अधिगम कराना आवश्यक होगा। इसके लिए शिक्षक बहुत सी गोलाकार वस्तुओं जैसे गेंद, गोल, तस्करी आदि को प्रस्तुत करके गोलाकार वस्तु का ज्ञान करा सकता है। इन्हीं गोलाकार वस्तुओं को लुढ़कते हुए प्रदर्शित करके लुढ़कना संप्रत्यय का अधिगम कराया जा सकता है। इसके बाद में आठवां यहाँ पर प्रकार देखिए, समस्या समाधान अधिगम। यह गेने द्वारा वर्णित अधिगम की आठवीं परिस्थिति है। समस्या समाधान द्वारा सीखना, सीखने की श्रेणी में सर्वोच्च स्तर पर समस्या समाधान आता है। समस्या समाधान किसी समस्या को हल करने, नई प्रक्रिया को सुलझाने व ज्ञान परिस्थितियों के आधार पर परिणामों का पूर्वानुमान लगा करके कार्य करने से संबंधित है। गेने का मानना है कि संप्रत्यय एवं सिद्धांत अधिगम की क्षमता की उपलब्धि के बिना समस्या समाधान का अधिगम संभव नहीं है। छात्र के सम्मुख अनेक प्रकार की समस्याएं उपस्थित होती है, उन्हें वह अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर चिंतन, तर्क आदि का प्रयोग कर समाधान करने का प्रयास करता है। प्रत्येक समस्या के समाधान हेतु चिंतन की प्रक्रिया का स्वरूप भी भिन्न हो सकता है। इस प्रकार समाधान की प्रक्रिया में व्यक्ति जटिल संप्रत्यों, अधिनियमों एवं सिद्धांतों का प्रयोग करता है। तो इस तरह से दोस्तों फर्स्ट यूनिट में कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की हमने चर्चा इस वीडियो के अंतर्गत करी। I hope आपको ठीक तरीके से सारे बिंदु समझ में आए होंगे। फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी कोई आपकी समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों पहले के पेपर्स में हमने नोट्स के माध्यम से पढ़ाई करी, बट अब कम समय के कारण दोस्तों नोट्स अवेलेबल नहीं हो पा रहे हैं, तो आपको इन्हीं के माध्यम से अपनी तैयारी करनी होगी। अगर आपके पास सीरीज है तो आप इन क्वेश्चंस को अपने सीरीज में मार्क कर लीजिए, और जिनके पास सीरीज नहीं है तो वो वीडियो को रिपीट बाय रिपीट देख करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाएंगे, प्लेलिस्ट में आपको कंप्लीट पेपर के यूनिट्स वहाँ पर यूनिट बाय यूनिट अलग-अलग वीडियो वहाँ पर मिल जाएंगे, तो आपको ज़्यादा ढूंढने में दिक्कत नहीं रहेगी। और फिर भी कोई दिक्कत रहती है, फिर भी कोई आपकी समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। जल्दी मिलेंगे अगले यूनिट के साथ। Thanks for watching this video.